स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे Monolithic Kernel के बारे में। Monolithic Kernel का जो बेसिक काम होता है वो ये होता है, रिसोर्स मैनेजमेंट होता है बिटवीन एप्लीकेशन एंड हार्डवेयर। मतलब एप्लीकेशन और हार्डवेयर के बीच रिसोर्स को प्रोवाइड कराना होता है। अब जैसा कि आप जानते हैं ये Monolithic Kernel है, जहाँ भी Kernel वर्ड यूज़ हो जाए operating system में तो आप समझ जाइए कि जो भी, जिस भी टाइप का ये Kernel है, इसके जो बेसिक काम है management, memory management, file management, security, CPU scheduling, ये सारे काम ये करेगा। लेकिन कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी वैरायटीज़ होती हैं। आइए देखते हैं इसमें क्या मेन वैरायटी है। तो इसमें जो मेन वैरायटी है वो ये है कि इसमें आ, हमारा जो है यूज़र सर्विस और Kernel सर्विस एक ही सेम एड्रेस स्पेस में स्टोर होती है। मतलब कि यूज़र के लिए जितनी भी सर्विसेज का ऑपरेशन और Kernel के लिए जितनी भी सर्विसेज का ऑपरेशन होता है वो एक ही स्पेस में सेव होती है, जिसकी वजह से कुछ चीज़ें जो है इफ़ेक्ट में आती हैं। जैसे कि operating system का साइज़ हमारा बड़ा हो जाएगा। दूसरी बात, operating system हमारा फास्ट काम करेगा। जब यूज़र सर्विसेज और Kernel सर्विसेज दोनों एक ही जगह होंगी, मतलब कि जो हमारा प्रोग्राम है वो स्विच नहीं करेगा, हमेशा एक ही जगह से ऑपरेट होगा, तो उसका एग्जीक्यूशन फास्ट हो जाएगा। दूसरा, हम यूज़र सर्विसेज या Kernel सर्विसेज में कोई भी एक्सपेंड, कोई भी चीज़ बढ़ा, इजीली बढ़ा नहीं सकते हैं, क्योंकि अगर एक में कोई भी चीज़ का इंक्रीमेंट करेंगे तो दूसरा उससे अफेक्टेड होगा, क्योंकि दोनों एक ही वेब स्पेस पे हैं। एक ही वेब स्पेस का मतलब एक ही मेमोरी स्पेस पे हैं। दूसरी बात कि अगर कोई भी एक हमारी सर्विसेज, कोई भी एक सर्विसेज हमारी करप्ट हो जाए या कोई भी कमी आ जाए उसमें, तो हमारा जो सिस्टम है वो फेल हो जाता है। इसके बाद सीपीयू हमें, ये Kernel हमें प्रोवाइड क्या करता है, जैसा कि मैंने बताया कि Kernel वर्ड इसमें है, इसका मतलब ये सीपीयू शेड्यूलिंग करेगा, फाइल मैनेजमेंट करेगा, फाइल इंटरप्ट हैंडलिंग करेगा और जितनी भी बेसिक अदर सर्विसेज हो सकती हैं वो सिस्टम कॉल के थ्रू प्रोवाइड करेगा। और इसके एग्जाम्पल हमारे लाइनक्स और यूनिक्स होते हैं। जो मेन चीज़ ध्यान रखने वाली है Monolithic Kernel की वो ये है कि हमारा यूज़र सर्विसेज और Kernel सर्विसेज ये दोनों एक ही जो है मेमोरी एड्रेस में सेव रहती हैं, जिसकी वजह से हमारा इसका साइज़ बड़ा हो जाता है और इसकी एग्जीक्यूशन की स्पीड बढ़ जाती है। ये मेन पॉइंट है इसका।